पोस्ट ऑफ़िस में इन्वेस्ट करके आप पा सकते हैं 8 परसेंट से ज़्यादा रिटर्न। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने, आप भी 8 परसेंट से ज़्यादा रेट ऑफ़ इंटरेस्ट पा सकते हैं अगर आप पोस्ट ऑफ़िस में एक सिस्टमेटिकली प्लान में इन्वेस्ट करें। तो किस तरह से आप ये ब्याज दर को अचीव कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फटाफट से करते हैं वीडियो को शुरू।
हाँ जी तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त गगनदीप, आपके अपने फेवरेट चैनल GdTechy से।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने भारतीय डाक की ऑफिशियल website को ओपन किया है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं आप किस तरह से इन्वेस्ट कर सकते हैं। मैं नीचे आऊंगा, नीचे आने के बाद देखिए हमें बैंकिंग की ऑप्शन मिल रही है। बैंकिंग की ऑप्शन में से मैं सेलेक्ट करूंगा पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम्स। सो जैसे ही मैं पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम पे क्लिक करता हूं तो हमारे सामने मल्टीपल ऑप्शंस खुल के आ जाएंगी। हम बात करेंगे जी, देखिए किस स्कीम की, वो है जी मंथली इनकम प्लान के बारे में। सबसे पहले आप देखिए national saving monthly income account, तो मैं इस लिंक पे क्लिक करता हूं। डिटेल्स हमारे सामने आ चुकी हैं। मैं थोड़ा जूम कर लेता हूं। सबसे पहले जूम करने के बाद आप देख सकते हैं हमें जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा वो कितना मिल रहा है जी, फ्रॉम एक दस दो हजार बाईस हमें जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है मंथली इनकम कैलकुलेटर स्कीम में, तो आप देखिए वो कितना है जी, 6.7 परसेंट के करीब। और उसके कुछ हाईलाइटिंग फीचर क्या है कि मैक्सिमम इन्वेस्ट लिमिट जो है वो है जी 4.5 लाख सिंगल अकाउंट और 9 लाख ज्वाइंट अकाउंट। तो 6.7 परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है, तो आप ज्यादा कैसे हासिल कर सकते हैं, तो मैं आपको दिखाता हूं। देखिए मैं ना सबसे पहले एम आई एस कैलकुलेटर को ओपन करता हूं। देखिए आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर एम आई एस कैलकुलेटर। मान लीजिए आप जो इन्वेस्ट कर रहे हैं वो कर रहे हैं जी मैक्सिमम अमाउंट चार लाख पचास हजार, ठीक है जी। और उसके बाद अगर हम बात करें इंटरेस्ट रेट की, तो इंटरेस्ट रेट है जी 6.7 परसेंट। तो मैं जैसे ही कैलकुलेट करता हूं तो कैलकुलेट करने के बाद क्या हुआ जी, आपको हर महीने जो राशि मिलेगी वो है जी 2498 रुपीस, यानी कि आपको हर महीने 2500 रुपए मिलते जाएंगे। अब यहीं से असली कहानी शुरू होती है। अब आप सोचेंगे कि ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है ये तो 6.7 परसेंट है, आपको अमाउंट मिलेगी हर महीने 2500 रुपए, तो आप कैसे ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट हासिल कर सकते हैं? मैं आपको बताऊं आप क्या कर सकते हैं, इस राशि को जो हर महीने आपको मिलेगी वो मिलेगी 5 साल तक।
उसको इन्वेस्ट कर सकते हैं म्यूचुअल फंड में। जी हाँ दोस्तों, म्यूचुअल फंड में काफ़ी ऐसी स्कीम्स हैं, काफ़ी अच्छे म्यूचुअल फंड है जिसमें आप सिस्टमेटिकली Investment Plan में इन्वेस्ट करके रिटर्न हासिल कर सकते हैं। तो अब मैं शिफ्ट होता हूं एस आई पी कैलकुलेटर के ऊपर, मैं आपको दिखाता हूं। सबसे पहले देखिए, अब आपको क्या करना है, मान लीजिए आपको हर महीने पच्चीस सौ रुपए हासिल हो रहे हैं, तो देखिए पच्चीस सौ रुपए फिल करता हूं मैं, ठीक है जी। और आप मान लीजिए टाइम पीरियड है इन्वेस्ट कर रहे पांच साल के लिए, देखिए, और जो रिटर्न है आपको वो मिल रहा है जी फोर्टीन परसेंट, क्योंकि मोस्टली जो है आपको रिटर्न देखने को मिलेगा म्यूचुअल फंड में ट्वेंटी परसेंट भी मिल सकता है, थर्टी परसेंट भी मिल सकता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट भी मिल सकता है, लेकिन हम जो बात कर रहे हैं म्यूचुअल फंड में वो है जी फोर्टीन परसेंट की, क्योंकि आप कोई भी म्यूचुअल फंड चुन सकते हैं, जैसे एसबीआई के म्यूचुअल फंड्स है जी, स्मॉल कैप फंड्स है जी, एक्सिस बैंक के स्मॉल कैप फंड्स हैं जी, ठीक है, आप उनमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो आप देखिए आपकी जो इन्वेस्टेड अमाउंट होगी वो कितनी हो जाएगी, पच्चीस सौ रुपए के हिसाब से पांच साल के लिए डेढ़ लाख रुपए, और आपको जो मैच्योरिटी वैल्यू मिलेगी वो मिल जाएगी जी, देखिए कितनी है, two lakh eighteen thousand and two rupees, यानी कि आपको दो लाख अट्ठारह हजार दो रुपए पांच साल के बाद मिल जाएंगे। आपने इन्वेस्ट कितने किए, साढ़े चार लाख रुपए, और पांच साल के बाद साढ़े चार लाख के ऊपर आपको जो रिटर्न मिला वो कितना है गया जी, दो लाख अठारह हजार रुपए। तो अब जब आप इसको कैलकुलेट करके देखेंगे तो आपका जो ब्याज है वो अप्रोक्सीमेट टच कर जाएगा जी एट परसेंट को। सो देखा दोस्तों कितनी आसानी से अगर आप सिस्टम के साथ चलते हैं सिस्टमेटिकली Investment Plan में, तो आप पोस्ट ऑफिस में मंथली इनकम प्लान में इन्वेस्ट करके इस टारगेट को अचीव कर सकते हैं। सो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा और समझ भी आ गया होगा। लेकिन अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें comment के माध्यम से पूछ सकते हैं, मैं उसके ऊपर एक और डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। सो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज यार comment के जरिए जरूर बताइएगा।